हेलो फ्रेंड्स, नवरात्रि की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज मैं आपके लिए एकदम दानेदार साबूदाने की बहुत टेस्टी खिचड़ी लेके आई हूँ। एकदम खिली खिली बनेगी और बहुत टेस्टी होगी। अगर आपका मन उबिया चुका है व्रत में कुछ मीठा खाते खाते तो बनाइए ये चटपटी सी एकदम साबूदाने की बहुत टेस्टी खिचड़ी, जो खा के आपका मन एकदम खुश हो जाएगा।
हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे। जय माता दी। मैं हूँ रेखा और रेखा की रेसिपी में आपका बहुत बहुत दिल से स्वागत है। आज
तो ये हमने 100 ग्राम sabudana लिया है, इसको पाँच घंटे के लिए भिगो दिया था। एक चीज़ का आप ध्यान रखें, जितना आपका sabudana है उतना ही पानी गिरे कटोरी में। इस पर कढ़ाई चढ़ा दी है। दो टीस्पून के करीब हमने ऑयल गिरा है, हाफ़ टी स्पून इसमें जीरा गिर के थोड़ा चटका लेते हैं। एक लाल मिर्च ली है, इसको भी थोड़ा चटकने देते हैं। दो हरी मिर्च ली है हमने, इनको भी थोड़ा चटका लेते हैं, थोड़ा सा चटकाते हुए इनको। और देखिए फिर हमने ये एक आलू लिया है, लंबे पीसों में काट लिया है, इसको भी गिर के हमें थोड़ा आलू को क्रंची होने तक फ्राई करना। हम इसे व्रत के लिए बना रहे हैं तो हाफ़ टी स्पून इसमें हम सेंधा नमक गिर देते हैं और आप घर के लिए बनाएं तो सादा नमक गिर सकते हैं। अब आलूओं को थोड़ा हमें फ्राई करना है। आप उबले हुए आलू की बनाएंगे तो हमारी खिचड़ी थोड़ा चिपकने लगती है और कच्चे आलू से ही इसलिए हमें बनानी चाहिए। और ये हमने 50 ग्राम मूंगफली ली है, इनको पहले से हमने थोड़ा भून लिया था और छिलके उतार लिए थे, इनको थोड़ा कूट लिया था किसी भारी चीज़ से। देखिए मूंगफली भी हमारी थोड़ी सी भुन चुकी है। अब इसमें हम sabudana गिर देते हैं और sabudana को चलाते हुए हमें एक मिनट के लिए इसी तरीके से भूनना है। तो हम देखिए अपने साबूदाने को भून ले रहे हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। अब इसमें हम हाफ़ टी स्पून इसमें हमने जीरा पाउडर गिरा है और गिर के हम इसे ढक के एक मिनट के लिए पकने देते हैं। एक मिनट देखिए हमारी खिचड़ी को पकते हुए हो गया है और अब हम चला के देख लेते हैं। तो देख सकते हैं आप फ्रेंड कितनी खिली खिली और दानेदार और बहुत टेस्टी खिचड़ी बन के ये रेडी होगी। तो अब इसमें हम आधा नींबू घेर देते हैं और देखिए नींबू तो आप ज़रूर गिरिएगा फ्रेंड इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए। और कुछ धनिया की पत्ती घेर के और गैस की फ्लेम को कर देते हैं बंद। और देखिए बन के तैयार है बहुत टेस्टी खिचड़ी। मेरा यकीन है फ्रेंड आप इसको एक बार व्रत में ज़रूर बना के खाइएगा, आपको बहुत पसंद आने वाली है। अगर आपका मन उबिया चुका है मीठा खा के तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरे कहने से। बिल्कुल टाइम आपका ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगेगा, दो से तीन मिनट में आपकी एक बहुत टेस्टी खिचड़ी बन के तैयार हो जाएगी।